नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे पालक की पूरी। ये बहुत ही टेस्टी और देखने में बहुत ही अच्छी लगती है, कलरफुल। तो उसके लिए हमें चाहिए यहाँ एक कप मैदा। आप इसकी जगह गेहूँ का भी आटा ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच अजवाइन ले लेंगे, साथ में दो चम्मच हम घी ले लेंगे और ये सबों को हम मैदे में अच्छी तरह से रब कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ये पालक की प्यूरी है, तो आज इसी से हम आटा को लगाएँगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके पालक का जो प्यूरी है उसे डाल करके हमें आटा बनाना है। तो दो चम्मच और डाल लेंगे, जितना ज़रूरत हो उतना डाल करके हम इसका एक अच्छा सा डो बना लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलरफुल हो गया है। तो इसे अच्छी तरह से हम नीट कर लेंगे। इसके बाद हम छोटा-छोटा लोई बनाएँगे और इसकी हम पूड़ियाँ बेलेंगे। तो इसी तरह से एक-एक करके हम सभी पूड़ियों को बना करके रख लेंगे। देखिए इसी तरह से इतनी पतली, इसी तरह से दूसरा बनाएँगे। या तो आप थोड़ा ऑयल लगा करके बनाएँ या मैदा डस्ट करके। तो इस तरह से हम सभी को बना लेंगे। इसके बाद गैस पे हम ऑयल डालेंगे और गर्म होने के बाद एक-एक करके हम इसमें पूरी को डालेंगे और इसे हम तल करके निकालेंगे। तो इसी तरह से आप थोड़ा सा हल्का दबा देंगे तो ये बिल्कुल गोल गोल फूली फूली पूरी बन जाएगी ये। तो ये तो ग्रीन कलर का हुआ। इसी तरह से अगर आप लाल कलर की पूरियाँ बनाना चाहते हैं तो इसके पालक के जगह आप बीटरूट ले सकते हैं, उसकी भी प्यूरी बना करके और इसी तरह से आटा बना लें और रेड कलर की पूरियाँ हो जाएगी। तो ये सब जो कलरफुल पूरी है वो बच्चों को, बड़ों को बहुत ही अट्रैक्ट करता है। इसे आप छोटे-मोटे फंक्शन करें, बच्चों का जन्मदिन हो, कुछ भी, वैसे भी आप बना करके और खा सकते, खिला सकते हैं सबों को। बच्चे भी खुश, बड़े भी खुश। तो इसी तरह से हमने सभी पूरियों को तल करके निकाल लिया। देखिए हल्का सा दबा करके पलट दीजिए, कितनी अच्छी पूरियाँ बन रही है। और ये तलने के बाद थोड़ा इसका कलर लाइट हो जा रहा है। तो इस तरह से सभी पूरियों को हम बना लेंगे। और ये ग्रेवी वाली कोई भी सब्जी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है, दही के साथ, अचार के साथ आप इसे ले सकते हैं। तो ये पालक का healthy puri, टेस्टी पूरी तैयार है। ये आलू कटहल की सब्जी के साथ है ये। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।